Hello friends, welcome to Meridean Overseas. Friends, मेरे पास स्टूडेंट्स के काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं कि हम अगर इटली के लिए अप्लाई कर रहे हैं या Europe में हम मेनली किसी भी कंट्री में अप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पर हमें Native लैंग्वेज का आना कंपलसरी है या नहीं। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को बता दूं कि मोस्टली यूरोपियन कंट्रीज़ में जब भी आप वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं तो वहाँ पर आपका Native लैंग्वेज में प्रोफिशिएंसी एज पर रिक्वायर्ड नहीं होता। यहाँ पर बस आपको ये चेक करना है कि क्या आपका जो Native लैंग्वेज में फ्लुएंसी है वो यूनिवर्सिटी की साइड से तो रिक्वायर्ड नहीं है। अगर यूनिवर्सिटी में आपने इंग्लिश टॉट प्रोग्राम में एडमिशन लिया है तो वहाँ पर मेजरली यूनिवर्सिटीज़ में इनिशियली आपसे किसी भी तरह की Native लैंग्वेज की प्रोफिशिएंसी की रिक्वायरमेंट नहीं रखी जाती। लेकिन अगेन एक फैक्ट है, वो फैक्ट ये है कि अगर आपको वहाँ पे Native लैंग्वेज की जो नॉलेज है वो एटलीस्ट आपको ए वन, ए टू या बी वन लेवल तक की होगी तो आप इजीली कम्युनिकेट कर पाएंगे। क्योंकि वहाँ पर क्या होता है कि जो यूजुअली इंडिविजुअल्स होते हैं वो Native लैंग्वेज में ही कम्युनिकेट करना प्रेफर करते हैं। प्लस आप जहाँ भी आप आगे फर्दर पार्ट टाइम जॉब के लिए जाएंगे तो भी आपको अगर Native लैंग्वेज में प्रोफिशिएंसी आपके पास होगी तो ऑब्वियसली आपको वहाँ पर लिवरेज मिलने वाला है, आपको वहाँ पर बेनिफिट मिलने वाला है उसका। तो फ्रेंड्स, आपके लिए एक एडवाइस है कि आप जब भी किसी भी यूरोपियन कंट्री में जाते हैं तो वहाँ पर एटलीस्ट जो Native लैंग्वेज है उसका बेसिक नॉलेज आप लोगों को होना चाहिए, जिससे कि आप लोगों के पास पार्ट टाइम जॉब्स के काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल होंगे। यूजुअली भी रहते हैं, अगर आपको इंग्लिश आती है, इंग्लिश में प्रोफिशिएंसी अच्छी है तो ऑब्वियसली आपके पास पार्ट टाइम जॉब के ऑप्शंस होते हैं। लेकिन अगर आपको Native लैंग्वेज की भी नॉलेज है तो वो ऑप्शंस आपके कई टाइम्स इंक्रीज हो जाते हैं। प्लस आपके पास और भी इंटर्नशिप की जो अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, जो लोकल कंपनीज होती हैं, यूजुअली वो ऐसे स्टूडेंट्स को प्रेफर करती हैं जिनके पास Native लैंग्वेज की भी प्रोफिशिएंसी हो, कि वो एटलीस्ट अगर कोई कम्युनिकेट कर रहा है तो वो इस चीज़ को समझ पाएँ और काफ़ी हद तक दूसरे को भी वो चीज़ें कन्वे कर पाएँ। तो आपके पास अगर ए टू या बी वन लेवल की भी प्रोफिशिएंसी है तो ऑब्वियसली आपको उसका बेनिफिट ही मिलने वाला है। और फ्रेंड्स, अभी ये ऐसा टाइम है कि यहाँ पर आपने अपना यूनिवर्सिटी में ऑलरेडी ऑफर लेटर सिक्योर कर लिया है, आपका एप्लीकेशन इन प्रोसेस है, तो अभी भी वीज़ा फाइलिंग को लेकर के आपके पास दो से तीन महीने तक का टाइम है जब आपका इंटेक स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर ये दो से तीन महीने में जब तक आपका वीज़ा आएगा और आप इटली में जाएंगे या आप जब फ्रांस में जाएंगे या आप जर्मनी में जाएंगे या आप किसी भी यूरोपियन कंट्री के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो तब तक आपके पास अगर आप अभी से इनिशिएटिव लेते हैं तो that time आपका पास कुछ ना कुछ बेसिक नॉलेज उस पर्टिकुलर Native लैंग्वेज की होगी, तो वो आपको कहीं ना कहीं उसके लिए आपको बेनिफिट्स ही मिलने वाले हैं और आपको फर्दर पार्ट टाइम जॉब्स में, इंटर्नशिप में वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। तो फ्रेंड्स, ये आप लोगों के लिए एडवाइस है कि हालांकि ये कंपल्शन नहीं है एम्बेसी और यूनिवर्सिटीज़ की साइड से, लेकिन फिर भी आप एक बेसिक नॉलेज अपने साथ कैरी करिए वहाँ की Native language. आप लोगों ने अभी भी अगर अपना यूनिवर्सिटी एप्लीकेशन स्टार्ट नहीं किया है तो अभी जो मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ हैं वो अपने एडमिशन के लास्ट फेजेस में चल रहे हैं, तो यहाँ पर आपके लिए एडवाइस है कि आप अपना एडमिशन जल्दी से जल्दी स्टार्ट कर सकते हैं, प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप आइदर फ्रांस के लिए देख रहे हैं, आप जर्मनी के लिए देख रहे हैं, लाटविया के लिए, पोलैंड के लिए, माल्टा के लिए या फिर इटली के लिए, तो ये आपके पास बिल्कुल लास्ट चांस है जहाँ पर आप अपना विंटर इनटेक के लिए एडमिशन सिक्योर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों के लिए एक एडवाइस है कि अब अगर अभी भी आपने अपना प्रोसेस स्टार्ट नहीं किया है तो प्लीज़ आप जल्दी से जल्दी अपना प्रोसेस स्टार्ट करिए, जिससे डेफिनेटली आपके पास एक ऑफर लेटर आए और फिर आप आगे फर्दर प्रोसेस को स्टार्ट करते हुए अपना वीज़ा टाइम पे फाइल कर पाएँ और definitely you will be awarding with your visa. तो फ्रेंड्स, ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। See in the next video. Thank you.